नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी सिलाई कोर्स के बारे में। तो जैसे आप लोग पूछ रहे हैं कि हमें सिलाई सीखनी है और काफ़ी लोग पूछ रहे हैं कि हमें फर्मे की कटिंग खरीदनी है और हम फर्मा खरीदें कि नहीं खरीदें, और कुछ लोग पूछ रहे हैं कि आपका कोर्स कहाँ है। तो देखिए, मैं कोर्स के बारे में आपको बताऊं कि कोर्स अगर आप खरीदते हैं या Farma Cutting खरीदते हैं तो आप उससे सिर्फ कटिंग कर सकते हैं, उसकी स्टिचिंग नहीं कर सकते हैं, क्योंकि स्टिचिंग मांगती है सफाई। जैसे गले में पाइपिंग, गले की जो पट्टी होती है उसको हमें कैसे तैयार करना है, अगर हम चेस्ट के हिसाब से कटिंग करें तो कैसे करें। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको यही सलाह दूंगी कि आप पहले अच्छे से कटिंग और स्टिचिंग सीखिए। जो सूती कपड़े होते हैं उन पे आप सीखिए। तो अगर आप फर्मे से कटिंग करते हैं तो ना तो उनमें सफाई आएगी और ना आप एक अच्छा Blouse बना सकते हैं। उससे सिर्फ कटिंग कर सकते हैं, उसको रखने के बाद सिर्फ एक चेस्ट का बना लेंगे, ज्यादा ज्यादा दो चेस्ट का बना लेंगे, लेकिन उसकी जो फिटिंग है और सफाई है वो नहीं आप पे आएगी। कॉलर कैसे लगाया जाता है वो नहीं आएगा। तो मैं तो आपको यही बोलूंगी कि आप कोर्स ना खरीदें और ना ही Farma Cutting खरीदें। सिर्फ आप पेपर पे पहले कटिंग कीजिए, फिर कपड़े के ऊपर कीजिए, फिर आप उसको सिलिए। और जो मैं आपको टिप्स बताती हूँ कि जैसे प्लेट डालने का जो तरीका होता है कि शेप में हमें प्लेट डालनी है, तो वो सब आप सीखिए और फिर देखिए एक महीने के अंदर आप एकदम परफेक्ट टेलर बन जाएंगे। क्योंकि मैंने जो लोगों को सिखाया है वो मुझे अब भी बोलते हैं कि दीदी आपने मुझे बहुत अच्छा सिखाया है, और जो भी मैं Blouse बनाती हूँ वो पहन के देखते हैं कस्टमर। तो अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी खुद की फर्मे की कटिंग बनाएं तो मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से फर्मे की कटिंग होती है और किस तरीके से आपको Blouse की कटिंग करनी है। तो देखिए, मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से आपको फर्मे की कटिंग करनी है। तो आप घर पे ही अपने खुद की फर्मे की कटिंग बना सकते हैं। और देखिए, बहुत से लोग कंफ्यूज हैं कि हमें कोर्स खरीदना है कि नहीं खरीदना है। तो जो लोग मुझसे पूछ रहे हैं तो मैं तो आपको यही सलाह दूंगी कि आप कोर्स के चक्कर में ना पड़े, फर्मे के चक्कर में ना पड़े, आप पहले मेहनत कीजिए और मैं आपको सिखाऊंगी सिलाई एकदम परफेक्ट। आप एक टेलर बन जाएंगे और अच्छे से Blouse बनाना भी सीख जाएंगे। लेकिन उसके लिए आपको प्लीज मेरी इस वीडियो को शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता चले। और हाँ, मैं लाइव आपको बताऊंगी। अगर आप चाहते हैं कि मैं लाइव आऊं तो प्लीज मेरी इस वीडियो को शेयर करें। इससे क्या है, कुछ ज़्यादा लोग जुड़ जाएंगे। तो जब मैं आपको लाइव बताऊंगी और जो आप पूछेंगे कि हमें सादा Blouse बताइए कटिंग करके या कटोरी वाला बताइए, तो मैं आपको वही बताया करूंगी। तो प्लीज अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको सिलाई सिखाऊं तो प्लीज मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आप लाइव सीखना चाहते हैं कि नहीं, वो भी फ्री में। तो मैं तो आपको यही सलाह दूंगी, जिन लोगों ने कोर्स खरीदे हैं वो पछता रहे हैं, क्योंकि जो मैं आपको यूट्यूब पे सिखा रही हूँ वही कोर्स मिल रहा है। तो जो हमें फ्री में मिलेगा तो हम फ्री में सीख सकते हैं, फिर हम पैसे क्यों डालें। तो मैं तो आपको यही कहूंगी कि आप कोर्स ना खरीदें और मेरी इस वीडियो को शेयर करें। इससे क्या है कि जो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ जाएंगे तो मैं आपको लाइव भी सिखाऊंगी। इससे क्या है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता चले कि कोर्स के चक्कर में ना पड़े। और मैं इस चैनल पर लाइव आने वाली हूँ और मैं आपको बताऊंगी, सिखाऊंगी जो भी आप मांगेंगे, चाहे सादा Blouse हो, चाहे कटोरी वाला हो, चाहे सूट की कटिंग हो या सलवार की कटिंग हो। तो देखिए जो भी आप मांगेंगे मैं आपको वही सिखाऊंगी। पूरी कोशिश करूंगी कि आप अच्छे से सिलाई सीख जाएं। मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इससे क्या है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता चल जाए कि कोर्स खरीदने से कुछ नहीं होता है, जो आप मेहनत करोगे उसी से आप अच्छा Blouse बना सकोगे। तो वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और शेयर करना ना भूलें। और मैं आपको लाइव ज़रूर बताऊंगी, बस मुझे ज़्यादा से ज़्यादा लोग चाहिए सीखने के लिए। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।